So hello everyone, welcome to our channel code for life. और आज हम लोग बात कर रहे हैं क्लासेस के बारे में। सो, यहाँ पर आप प्रोग्रामिंग में बहुत सारे अप्रोचेस फॉलो करते होंगे, जैसे आपने सुना होगा प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग के बारे में, आपने सुना होगा जेनरिक प्रोग्रामिंग के बारे में। सो, ऐसे ही ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग बहुत ही ज़्यादा फेमस एंड पॉपुलर अप्रोच है जो कि हम लोग इंडस्ट्रीज़ में यूज़ करते हैं। एंड आप कभी भी कभी कोई प्रोजेक्ट डेवलप करेंगे आगे चल के इंडस्ट्रीज़ में तो आपको यही अप्रोच जो है फॉलो करनी पड़ेगी। सो, इससे फ़ायदे क्या होते हैं? इसके फ़ायदे ये होते हैं कि जो आपका code होता है, आप उसकी ओवरऑल मेंटेनेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाती है, code की रीडेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाती है। एंड अगर आपको कभी code अपना डिबग करना हो तो वो भी आप काफ़ी ईजिली कर सकते हैं। और यहाँ पर आप कुछ पैराडाइम्स फॉलो करते हैं, कुछ नॉर्म्स फॉलो करते हैं अपनी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग अप्रोच में, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल जानते हैं क्लास को कैसे यूज़ करा जाता है, उसका सिंटैक्स क्या होता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, यहाँ पर क्लास कीवर्ड लिखना होता है। इसके बाद आपको यहाँ पर देना होता है क्लास का नाम। जैसे हम लोग फंक्शन बनाते वक्त यहाँ पर फंक्शन कीवर्ड एंड फंक्शन का नाम देते थे, जस्ट आपको वैसे ही करना है। इसके बाद आपको बनानी है इसकी बॉडी। सो बॉडी में आप कुछ वेरिएबल्स जो है डिफाइन करेंगे, डिक्लेयर करेंगे, एंड then उस पर ऑपरेट होने वाले मेथड्स को हम लोग यहाँ पर डिफाइन करने वाले हैं। सो मेथड्स क्या होते हैं, जैसे फंक्शंस होते हैं, हम लोग अगर क्लास के बाहर कोई फंक्शन बनाते हैं तो उसे हम फंक्शंस बोलते हैं इन जनरल, बट अगर उसी को हम लोग क्लास के अंदर बना रहे हैं तो उन्हें हम बोलते हैं मेथड्स। सो बस ये टर्मिनोलॉजी का फ़र्क है एंड ये आपको पता होना चाहिए, because ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे साइंस होते हैं कि हाँ आपको यहाँ पर प्रोग्रामिंग की नॉलेज है। तो यहाँ पर क्या करना होता है, आपको सबसे पहले बनाना होता है Constructor. सो Constructor क्या होता है, Constructor यहाँ पर सेल्फ इन्वोकिंग फंक्शन होता है जो आपके प्रॉपर्टीज की वैल्यूज को इनिशियलाइज करता है। मतलब आपने अगर कोई वेरिएबल बनाया और आप चाहते हैं कि कभी इसका कोई ऑब्जेक्ट बने तो ये वैल्यूज अपने आप इनिशियलाइज हो जाए, जो भी यूजर पास करे वो वैल्यू इसमें आके स्टोर हो जाए। सो, उसके लिए आपको यहाँ पर Constructor यूज करना पड़ता है। सो, Constructor बनाने के लिए क्या तरीका होता है, जैसे अगर मैं बात करूँ एक जनरल पर्पस programming languages की जो कि सी प्लस प्लस है, तो उसमें हम लोग जो हमने क्लास का नाम दिया होता है हम वही फंक्शन का नाम भी देते हैं, तो उसे हम बोलते हैं Constructor. बट यहाँ पे आपको एक्सटेंसिवली Constructor कीवर्ड का यूज करना पड़ता है। सो, यहाँ मैं लिखूंगा Constructor एंड then इसके बाद यहाँ पर लगाऊंगा पैरेंथेसिस, because ये एक सेल्फ इन्वोकिंग फंक्शन है तो पैरामीटर्स भी रिसीव करेगा ये। एंड then इसके बाद बनेगी इसकी बॉडी। तो बॉडी में आप कुछ भी लिख सकते हैं, कोई पैरामीटर आप जो रिसीव कर रहे हैं, आप मतलब ऑब्जेक्ट बनाते वक्त जो जो वैल्यूज को यहाँ पर इनिशियलाइज करना चाहते हैं आप वो वो रिसीव कर सकते हैं। सो लेट से मैं यहाँ पर एक क्लास बनाता हूँ जो कि होने वाली है यहाँ पर यूजर का डेटा जो है स्टोर करेगी। लेट से यूजर का जो है नाम हम लोग यहाँ पर प्रिंट करवाएंगे। तो यूजर नाम की मैंने क्लास बना ली।
इसके बाद मुझे यूज़र नाम का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, तो बताऊंगा मैं आगे अभी ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं। फिलहाल देखते हैं कि मैं यहाँ पर एक नाम पास करने वाला हूँ और जो भी नाम मैं पास करूँगा वो सिंपली मैं इसमें जो है नेम में असाइन कर दूंगा। तो ऐसे आपका बन गया कंस्ट्रक्टर फंक्शन। अब क्या करते हैं, यहाँ पे हम लोग एक फंक्शन बनाते हैं जो कि कंसोल पे यूजर का नाम प्रिंट करेगा, उसको ग्रीट करेगा। तो लेट से उसका मैं नाम दे देता हूँ से हाई, एंड then इसके बाद बनेगी इसकी बॉडी। तो बॉडी में ज़्यादा कुछ नहीं लिखेंगे, सिंपली यहाँ पर एक लॉग स्टेटमेंट लिख देते हैं एंड यहाँ पर हम लोग प्रिंट करवा लेंगे हेलो, एंड then इसके बाद यहाँ पर एक और ऑपरेटर कंकैटिनेशन का, एंड then यहाँ पर दिस डॉट नेम. तो यहाँ पर हमने एक फंक्शन भी बना लिया, ठीक है। अगली हम लोग यहाँ पर बनाएंगे एक ऑब्जेक्ट। सो ऑब्जेक्ट क्या होता है आप लोगों को काफी अच्छे तरीके से अब तक पता चल गया होगा अगर आप ये सीरीज फॉलो कर रहे होंगे, बट जो लोग नए हैं मैं उन्हें बता देता हूँ कि यहाँ पर हम ऑब्जेक्ट क्या होता है, एक इंस्टेंस होता है आपकी क्लास का। मतलब क्लास एक ब्लूप्रिंट होती है एक ऑब्जेक्ट के लिए कि वो क्या-क्या चीजें, प्रॉपर्टीज, वैल्यूज, मेथड्स होल्ड कर सकता है। सो ऑब्जेक्ट एक इंस्टेंस होता है, मतलब एक एग्जाम्पल होता है अपनी क्लास का। तो आपको लोगों को पता होगा हमने जब भी नया ऑब्जेक्ट क्रिएट करना होता है तो हमें क्या लिखना होता है, सबसे पहले एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया यहाँ पर यूजर वन, एंड then इसके बाद यहाँ पर लिखूंगा मैं न्यू कीवर्ड, एंड then जैसे मैं स्ट्रिंग टाइप का ऑब्जेक्ट बनाता था, नंबर टाइप का ऑब्जेक्ट बनाता था, तो मैं न्यू के आगे उन्हें स्पेसिफाई करना पड़ता था, बट यहाँ पर मैं यूजर टाइप का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा। तो यहाँ मुझे लिखना होगा यूजर, एंड इसके बाद मैं जो जो प्रॉपर्टीज पास करना चाहता हूँ, जो जो वैल्यूज यहाँ पर मैं पास करना चाहता हूँ वो मैं पास कर सकता हूँ। सो पहले मैंने एक रिसीव कर रहा हूँ नेम, तो मैं यहाँ पर सिंपली जो है नेम जो है पास कर देता हूँ। तो इसको सेव कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपने क्या करा है, जैसे आपने ऑब्जेक्ट बनाया और इस वैल्यू को पास किया तो ये इस कंस्ट्रक्टर की हेल्प से इस नेम नाम की यहाँ पर आपने जो वेरिएबल बनाया है इसमें ये वैल्यू असाइन हो गई है। बट ये मेथड अपने आप कॉल नहीं होगा, ये मेथड आपको कॉल करना पड़ेगा। सो कॉल करने के लिए क्या करना होता है, आपने जो ऑब्जेक्ट बनाया है यूजर वन वो आपको लिखना होगा, इसके बाद आपको डॉट ऑपरेटर लगाना होगा, देन इसके बाद आप यहाँ पर उसके मेथड को कॉल कर सकते हैं। तो जैसे आप नॉर्मल फंक्शन कॉल करते हैं आपको वैसे ही यहाँ पर इसे कॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर फंक्शन का नाम है से हाई, तो मैं से हाई लिखूंगा एंड देन पैरेंथेसिस लगाकर इसको कॉल कर दूंगा। तो इसको सेव कर लेते हैं और मुझे यहाँ पर कुछ प्रिंट नहीं कराना पड़ेगा बिकॉज आप देख रहे होंगे से हाई फंक्शन ऑलरेडी यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर प्रिंट कर रहा होगा। तो सेव करने के बाद अपना आउटपुट देखेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं हेलो जॉन जो है प्रिंट हो गया स्क्रीन के ऊपर। सो, अब हम लोग देखते हैं कि आप इस मेथड में जो हमने यहाँ पर बनाया था, ऐसा ही अगर कोई मेथड बनाऊं मैं तो उसमें पैरामीटर्स को कैसे रिसीव कर सकते हैं। तो लेट से कि मैं क्या करूँगा, यूज़र के साथ जैसे मैं नाम पास कर रहा था ऑब्जेक्ट क्रिएट करते वक्त, मैं यहाँ पर उसकी डेट ऑफ बर्थ भी पास करूँगा एंड देन मैं उस एक फंक्शन बनाऊंगा जो मुझे एज कैलकुलेट करके देगा। तो एज कैलकुलेट करने के लिए क्या करना होगा, मुझे करंट ईयर को उसके डेट ऑफ बर्थ से माइनस करना होगा। तो इधर जो है मैं यहाँ पर लिख देता हूँ गेट एज एंड इसके बाद यहाँ पर मैं एक पैरामीटर जो है रिसीव करूँगा जो कि ईयर होगा। फिलहाल मैं बनाऊँगा अभी आगे। और इधर भी एक जो है यहाँ पर एक ईयर जो है रिसीव करने वाला हूँ। एंड इसके बाद ईयर नहीं करते हैं इसे, इसलिए डी ओ बी लिख देते हैं, ठीक है, ताकि कन्फ्यूजन ना हो आप लोगों को। एंड यहाँ पर लिख देते हैं this dot D O B में रिटर्न कर देंगे डी ओ बी, इसको सेव कर दिया। एंड यहाँ पर जो है मैं यहाँ पर साथ में पास करता हूँ नाइनटीन नाइन्टी नाइन। अब गेट एज के लिए मुझे ईयर चाहिए होगा, तो मुझे ईयर करंट ईयर चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ एक डेट बना लेता हूँ और यहाँ पर डेट टाइप का ऑब्जेक्ट बना लिया। इसके बाद मैं इधर से ले लूँगा ईयर और यहाँ ले लूँगा मैं date dot get full year. यहाँ मेरे पास आ इस तो इस ईयर में मेरे पास ये करंट ईयर जो है आ गया। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको हटा देता हूँ इधर से और यहाँ भी इसको रिटर्न करवा लूँगा ये स्टेटमेंट, ठीक है। ये रिटर्न कर देगा मेरे को सिर्फ और सिर्फ नाम, बिकॉज मैं सीधे यहाँ पर अब स्ट्रिंग टेम्पलेट यूज़ करके सब चीज़ को प्रिंट कराने वाला हूँ। तो इधर से ये भी हटा देता हूँ और ये भी हटा देता हूँ, इसको सेव कर लेता हूँ। और यहाँ पर जो भी आएगा उसको मैं यहाँ पर रिटर्न कर दूंगा, क्या करके कि ईयर को माइनस कर दूंगा दिस डॉट डी ओ बी से। तो इससे क्या होगा, मेरी जो एज है वो निकल जाएगी। तो अब क्या करते हैं, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि अभी मेरे को यहाँ पर गेट एज कॉल करना पड़ेगा एंड कॉल करने का मेथड सेम ही है। तो यहाँ कर देते हैं कंसोल डॉट लॉग। इसके बाद यहाँ हम लोग यूज़ करने वाले हैं स्ट्रिंग लिटरल एंड then यहाँ लिखेंगे I am, उसका नाम जो है वो कैसे कॉल करना होगा आपको, ऑब्जेक्ट लिखना होगा, इसके बाद डॉट लगाना होगा एंड देन फंक्शन कॉल करना होगा। तो से हाई फंक्शन क्या कर रहा है, नाम उसका रिटर्न कर रहा है। एंड इसके बाद हम लोग लिखेंगे एंड आई एम, यहाँ पर उसकी एज लिख देंगे। तो एज कैसे, गेट एज यहाँ पर अपने को एज रिटर्न कर रहा है, तो उसको कॉल करने के लिए पहले लिखेंगे ऑब्जेक्ट का नाम, इसके बाद लिखेंगे हम लोग गेट एज एंड इसके बाद हम लोग क्या पास कर देंगे ईयर। तो ईयर यहाँ पर हमारा करंट ईयर जो निकाल रहा है वो यहाँ पर हम लोग पास कर देंगे एंड लिख देंगे यहाँ पर ईयर्स ओल्ड। तो यहाँ पर इसको सेव कर लिया और अगर मैं आउटपुट दिखाऊँ आप लोगों को तो आप इधर देखेंगे I am John and I am twenty two years old. तो ऐसे ही आप जो है पैरामीटर्स भी पास कर सकते हैं। सो, आप देखते होंगे कि क्लास कितनी ज़्यादा यूजफुल है, बिकॉज अगर कोई वेरिएबल पे कोई मेथड ऑपरेट कर रहा है तो आप उसको एक साथ रैप करके क्लास के अंदर लिख सकते हैं। एंड इस पैराडाइम को हम लोग बोलते हैं इनकैप्सुलेशन। सो, इसके थ्रू हमने इनकैप्सुलेशन को भी समझ लिया कि हमारे एक वेरिएबल्स पे मेंबर वेरिएबल्स जो होते हैं उन उनसे रिलेटेड मेंबर फंक्शंस को हमने एक साथ एक क्लास में रैप करके हमने डिफाइन एंड डिक्लेयर कर दिया। सो, अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप यहाँ पर इनहेरिटेंस कैसे यूज़ करते हैं क्लास में, वो पैराडाइम कैसे काम करता है। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा so make sure you hit the like button and subscribe to our channel and मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.